नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। देखिए आज हम डिस्कस करेंगे 24-25 फरवरी का the Hindu newspaper और PIB that is press information bureau का इंपॉर्टेंट current affairs. तो लीजिए गाइस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे गार्सिनिया पेडुनकुलाता के बारे में, जिसे कहा जाता है बोर्थेकेरा आसमीज भाषा में। ये एक मेडिसिनल प्लांट है जो बिल्कुल सहायता करेगा हर हृदय से रिलेटेड जो बीमारियाँ हैं, हार्ट से रिलेटेड जो बीमारियाँ हैं उनको ठीक करने में, ठीक है। अब देखिए ऐसी चीज़ों को याद रखना चाहिए क्योंकि कई बार पूछ लेते हैं कि भाई रिसेंटली ये चर्चा में था, ये क्या है, ये प्लांट है, बर्ड है, कोई स्पीसीज है एनिमल की, ये सब, ठीक है। तो याद रखते हैं ऐसी चीज़ें। उसके बाद में गाइज हम यहाँ पे बात करेंगे हाइब्रिड एन्युटी मॉडल के बारे में, ये क्या है। देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं जो ये टर्म है एन्युटी, इसका मतलब क्या होता है कि पेमेंट जो है made in a fixed amount for a considerable period और then in a variable amount in the remaining period, ठीक है गाइज। अब देखिए इसको आसान भाषा में हम समझते हैं कि मॉडल है क्या। देखिए ये जो मॉडल है प्यारे भारत की, अगर हम बात करें न्यू हाइब्रिड एन्युटी मॉडल के बारे में, तो ये एक मिक्स है बीओटी एन्युटी और ईपीसी मॉडल का, ठीक है। इन दोनों मॉडल के बारे में बाद में बात करेंगे कि भाई है क्या। इस मॉडल के अनुसार, हाइब्रिड एन्युटी मॉडल के अनुसार गवर्नमेंट will contribute 40% of the project cost शुरुआत के 5 साल में, और उसके बाद में एनुअल पेमेंट जिसे एन्युटी हम कहेंगे वो होती रहेगी, ठीक है। और रिमेनिंग जो पेमेंट है will be made on the basis of asset created and performed of the developer, ठीक है गाइस। अब देखिए सबसे खास बात इस मॉडल की क्या है कि there is no toll right for the developer, ठीक है। और रिवेन्यू जो कलेक्शन होगा would be responsibility of the National Highway Authority of India, ये बिल्कुल आपको गाइस पता होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में देखिए 40% तो जैसे सरकार ने दे दिया, ठीक है। उसके बाद में बाकी का जो बचा हुआ है वो लोन पे देते हैं, इक्विटी कैसे क्या देते हैं वो एक अलग इशू होता है, ठीक है। लेकिन हमें इस मॉडल के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए। उसके बाद में गाइस देखिए बीओटी एन्युटी मॉडल की अगर हम बात करें, अब देखिए बीओटी का मतलब है mainly built operate and transferred annuity model, ठीक है। इस मॉडल के अनुसार क्या कुछ होगा कि भाई डेवलपर क्या करेगा, रोड को बनाएगा, हाईवे को बिल्ड करेगा, operate it for a specific duration and transfer it back to the government, ठीक है। कुछ टाइम के लिए लोग ऑपरेट करेंगे, उसके बाद अपना जो भी पैसा इकट्ठा कर लेंगे, उसके बाद में सरकार को वापस देंगे, that is BOT annuity model. उसके बाद में ईपीसी की बात करें ना, इंजीनियरिंग प्रोक्योरमेंट एंड कंस्ट्रक्शन, ये जो मॉडल है इसमें क्या होगा कि जो कॉस्ट है ना पूरी तरह से वो सरकार उठाएगी, पैसा भाई सरकार देगी इस मॉडल में। तो ये हाई फाइनेंशियल बर्डन होता है सरकार के ऊपर, क्योंकि सारा पैसा गवर्नमेंट ही लगा रही है और वो काफ़ी टाइम में वापस आने वाला है। उसके बाद में देखिए एक मॉडल और होता है BOT model, BOT toll model, ठीक है। बीओटी टोल मॉडल देखिए मेनली क्या होता है, एक रोड जो डेवलपर है वो कंस्ट्रक्ट करता है रोड को और he is allowed to recover his investment through toll collection. सीधी बात है भाई, टोल कनेक्शन से वो अब टोल जो कलेक्शन होगा उससे अपना पैसा जो भी उसने लगाया, इन्वेस्ट किया, वो कवर करेगा। और मेनली ये है ना 30-40 साल के आसपास के टाइम पे होता है, मतलब इतना सब साल तक, मतलब थर्टी फोर्टी ईयर्स तक वो टोल कलेक्ट करता है, तब तक उसको वसूली पूरी अपनी हो जाती है जितना उसने जितना लगाया है, ठीक है। उसके बाद में गाइज हम यहाँ पे बात करेंगे देखिए लैब ग्रोन डायमंड्स के बारे में, पीआईबी में काफ़ी चर्चा में रहता है। तो देखिए लैब ग्रोन डायमंड्स के बारे में बात करें तो मोस्टली मैन्युफैक्चर्ड थ्रू टू, दो प्रोसेस से मेनली मतलब इसको किया जाता है मैन्युफैक्चर्ड। एक है हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर और दूसरा है केमिकल वेपर डिपोजिशन, ठीक है। और ये जो केमिकल वेपर डिपोजिशन है ना, इससे हम लोग मतलब इंडिया जो है वन ऑफ लीडिंग प्रोड्यूसर है लैब ग्रोन डायमंड्स का। और कैसे प्रोड्यूस करते हैं हम लोग, ये जो टेक्नोलॉजी है ना केमिकल वेपर डिपोजिशन, ठीक है, इससे हम लोग मेनली करते हैं प्रोड्यूस, ठीक है गाइज। उसके बाद में देखिए अगर हम बात करें ना गाइज कि लैब ग्रोन डायमंड्स की एप्लीकेशन के बारे में बात करें तो एप्लीकेशन की स्पेशली बात करें तो यूज किया जाता है बिल्कुल इनको मशीन में, टूल्स में, कटर्स एज ए, ठीक है, इन सब में इसको यूज किया जाता है। सूरत के बारे में आपको पता ही होगा, गुजरात का सूरत जो है ग्लोबल हब है डायमंड मैन्युफैक्चरिंग का अगर हम बात करें। उसके बाद में देखिए प्यारे भारत की बात करें तो India is the world's largest cutting and polishing centre for diamonds. उन्नीस परसेंट जो है टोटल डायमंड का एक्सपोर्ट इन द वर्ल्ड हम लोग बिल्कुल करते हैं गाइज। उसके बाद में देखिए <coughs> सॉरी गाइज, उसके बाद में इंडिया का जो शेयर है ग्लोबल ट्रेड 2021-22 की बात करें तो वो 25.8% था, ठीक है, पता होना चाहिए। उसके बाद में गाइस देखिए जयपुर डिक्लेरेशन के बारे में बात करें, Jaipur declaration adopted at eighteenth world security congress jointly organise किया गया, जिसे RPF railway protection force and UIC जिसे कहा जा सकता है इंटरनेशनल यूनियन ऑफ रेलवे के रेलवे, ठीक है। और इंटरनेशनल यूनियन ऑफ रेलवे के बारे में बात करें तो इसे 1922 में बिल्कुल लेके आया जाता है, हेडक्वार्टर इसका पेरिस में है गाइज। उसके बाद में देखिए एक रिपोर्ट आती है स्टेटस ऑफ आधार लिंकिंग, मतलब वोटर आईडी कार्ड के साथ आधार का लिंक, ये रिपोर्ट आती है तो उसमें बताया जाता है कि ओवर साठ परसेंट ऑफ हमारी इंडिया की पिचानवे पॉइंट पाँच करोड़ वोटर जो हैं उनमें से साठ परसेंट जो हैं वो लिंक हो चुके हैं, ठीक है। और त्रिपुरा हैज हाईएस्ट लिंकिंग, बानवे परसेंट के आसपास त्रिपुरा जो है उनके जो वोटर हैं वो लिंक है आधार से वोटर आईडी, ठीक है। और गुजरात हैज लोवेस्ट इकतीस पॉइंट पाँच, देखिए परसेंटेज याद ना रहे लेकिन लोवेस्ट और हाईएस्ट बिल्कुल ऐसी चीज़ें पता होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में सिंथान टॉप के बारे में बात करें, सिंथान टॉप जो है हाई माउंटेन पास है, लोकेटेड बिटवीन ब्रेंग वैली जो Anantnag district and Kishtwar of J and K, ठीक है। और ये किससे कनेक्ट करता है, ये कनेक्ट करेगा कश्मीर टू चेनाब वैली, ठीक है गाइज। उसके बाद में हम यहाँ पे बात करते हैं गाइज, देखिए मोहनपुरा डैम के बारे में। देखिए मोहनपुरा डैम के बारे में बात करें, निवाज रिवर ट्रिब्यूटरी है पार्वती रिवर की मध्य प्रदेश के वहाँ पे, तो वहाँ है ये। और दूसरा है कुंडालिया डैम, ये है काली सिंध के ऊपर। अब देखिए जो भी डैम चर्चा में आते हैं भाई वही एग्जाम में पूछे जाते हैं, एग्जामिनर को सपने कभी नहीं आते, ठीक है गाइज। उसके बाद में सैयद अब्दुल नाजीर के बारे में बात करें, ये आंध्र प्रदेश के गवर्नर होंगे। और देखिए चंद्रापुर जो सुपर थर्मल पावर स्टेशन है महाराष्ट्र के में पड़ता है, बिल्कुल चर्चा में था तो पता होना चाहिए, वन डे या पीसीएस एग्जाम में पूछ लेते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट हम बात करेंगे ग्रेट बैकयार्ड बर्ड काउंट 2023 के बारे में। तो ये बर्ड काउंट होता है और इसे लॉन्च किया उन्नीस सौ अट्ठानवे में भाई बर्ड काउंट इंडिया के द्वारा। इस बार जो ये बर्ड काउंट होता है इसमें बताया जाता है कि भाई वेस्ट बंगाल है, यहाँ सबसे ज़्यादा स्पीसीज बर्ड की पाई गई है, उसके बाद उत्तराखंड है, फिर अरुणाचल प्रदेश आती है। वेस्ट बंगाल की बात करें तो 489 स्पीसीज पाई गई। देखिए कितनी पाई जाती हैं इसका याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये सीक्वेंस पता होना चाहिए। सबसे ज़्यादा वेस्ट बंगाल में, आफ्टर दैट उत्तराखंड, फिर अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। उसके बाद में गाइज एफ ए टी एफ ने सस्पेंड कर दिया है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स जो है इसने सस्पेंड कर दिया है रशिया को इसकी मेंबरशिप से, ठीक है। क्यों किया वही आप सभी को पता है, यूक्रेन वॉर, यूक्रेन इन्वेजन के ऊपर यही इशू था। तो देखिए एफ ए टी एफ के बारे में बात करें तो ये एक money laundering and terrorist financing watchdog है कि भाई कौन क्या टेररिस्ट या मनी लॉन्ड्रिंग को इनको सब फाइनेंस कर रहा है, तो उसका वॉचडॉग है ये। 1989 में बिल्कुल ये बनता है और प्यारा भारत इसको ज्वाइन करता है 2006 में और फुल मेंबर फिर बन जाता है भारत 2010 में। उसके बाद में देखिए गाइज चर्चा में है ओरंगुटन्स। तो ये क्या है, देखिए 2000 ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। अगर आईयूसीएन के स्टेटस की बात करें 2019 में भी ये चर्चा में आई थी जब हमारे देश के एक नंदन कनन जूलॉजिकल पार्क है, कहाँ पे पड़ता है, ओडिशा में पड़ता है नंदन कनन जूलॉजिकल पार्क, ठीक है। तो वहाँ पे एक ओरंगुटन था तो उसकी डेथ हो गई थी, ठीक है, 2019 के आसपास की बात है, तभी ये चर्चा में आया था और आज भी ये चर्चा में है, स्मगलिंग से रिलेटेड इशू था इसका, ठीक है। इसे मैन ऑफ फॉरेस्ट भी कहा जाता है और वर्ल्ड का लार्जेस्ट ट्री क्लाइंबिंग मैमल्स हैं ये। और ये कहाँ पाए जाते हैं, बोर्नियो और सुमात्रा जो है ना वहाँ के जंगलों में बिल्कुल ये पाए जाते हैं। उसके बाद में गाइज हम बात करेंगे कोप 28 कहाँ पे होने वाला है, काफ़ी चर्चा में देखिए है, तो दुबई में होगा भाई, यूनाइटेड अरब अमीरात, बिल्कुल आपको पता होना चाहिए। इसके साथ देखिए देखिए गाइज अगर आपका कोई भी सजेशन कोई सुझाव होता है, नो डाउट आप मुझे कमेंट या मेल कर सकते हैं। हमारे फ्री पीडीएफ आपको बिल्कुल हमारे Telegram channel पे अवेलेबल होंगे। मिलेंगे एक नए वीडियो लेक्चर के साथ, तब तक के लिए हैव ऑसम डे।